श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। कैसे हैं दोस्तों? आशा करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। हर हर महादेव। आज आपके लिए बहुत ही खास उपाय लेके आई हूँ और ये नाग पंचमी के उपाय हैं। कल का दिन 21 अगस्त, 21 अगस्त को का नाग पंचमी है, जैसे कि आप लोगों को पता ही है, क्योंकि आप तो सारी वीडियोस देख रहे हैं और साथ ही साथ आप इतने नियम भी कर रहे हैं और पूरे दो महीने से आप लोग इतनी मेहनत में लगे हैं, उनसठ दिन, दिन से, कि आपकी हर एक समस्या का समाधान आपको ज़रूर मिले और शिव कृपा आपके शरीर पे और आपके घर पर, आपके बच्चों पर बनी रहे, आपके व्यवसाय व्यापार खूब अच्छे से चलता रहे, जो आप आर्थिक परेशानियों का सामना भी उठा रहे हैं वो भी दूर हो जाए। तो माता लक्ष्मी का भी आपके घर ऊपर कृपा बनी रहे और घर पर बनी रहे। तो ऐसे ही कुछ खास उपाय आज आपको मैं बताऊंगी नाग पंचमी के। कल नहा धो के आप बिल्कुल फ्रेश होके सुबह के टाइम पे तैयार हो जाएं और एक थाली तैयार कर लें। थाली में मैं आपको बता देती हूँ कि आपने क्या-क्या सामग्री रखनी है। जो भी आपके घर में आप करना चाहते हैं नाग पंचमी की पूजा तो वो आप करें, नहीं तो आप जाके शिवालय किसी पास वाले शिव मंदिर में पूजा अर्चना कर सकते हैं। तो आपने अपनी एक लोटा जल में दूध मिलाना है और एक लोटा जल गंगा जल मिला के एक लोटा तैयार कर लेना है। आपने शमी पत्र रखना है थोड़ा सा, आपने शहद रखना है, थोड़े से आप गेहूं रख लें या तो आप जौ रख लें, दोनों में से कोई भी चीज़ रख सकते हैं। थोड़े से काली मिर्च रख लें, थोड़ी लौंग रख लें, थोड़ा काला तिल रख लें, एक धतूरा रख लें, धतूरे के बीज रख लें, वो फूल रख लें, और या तो फिर आप एक मदार रख लें, मदार का फूल भी रख सकते हैं। साथ ही साथ आप भांग के पत्तियां भी रख सकते हैं। और बेलपत्र तो इतना अवश्य है कि बेलपत्र बिल्कुल भी ना छोड़ें। बेलपत्र पाँच से सात ज़रूर रखें। साथ ही साथ ग्यारह दाने या जितने भी आपको चाहिए, लेकिन मनो इच्छा अगर आपको चाहिए पूरी करनी है तो ग्यारह दाने ज़रूर रख लेना। अक्षत चावल जिसे बोलते हैं, अखा दाना आप बिल्कुल भी टूटा फूटा ना लें और लौंग भी बिल्कुल टूटी फूटी ना रखना। कोई भी चीज़ नहीं ऐसा रखना कटा फटा, जो कि बेलपत्ती है या भांग है या शमी पत्र है, कोई भी चीज़। फूल रख लें सफ़ेद, अगर आपको चढ़ाने का मन करे तो फिर अगर आपको कमल का फूल मिल जाए तो वो भी बहुत अच्छा है, ना मिले तो कमल गट्टे रख लें।
सात कमल के गट्टे रखें या इक्कीस रखें या ग्यारह दाने रखें कमल गट्टे के, और लाल पीला चंदन रख लें। थोड़ा थोड़ा सा सामग्री हर एक चीज़ आप रख लें, एक टोकरी में बना लें या तो सीधा आप थाली में रख लें, और शिव भगवान के ऊपर भोग लगाने के लिए भी ज़रूर रख लें। भोग में आप फल भी रख सकते हैं, नहीं तो आप जो भी रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। कल का दिन दूध ज़रूर रखना, क्योंकि नागपंचमी का दिन है और शिव भगवान के भी जो सेना है वो भी सांप है, और साथ ही साथ उनकी भी जो बेटियां हैं और मनसा देवी हैं वो भी नाग हैं, तो इसलिए ज़रूर रखना ऐसा दूध अलग से एक कटोरी में, उसमें थोड़ा सा शक्कर मिला लेना या तो शहद मिला लेना। कल का दिन अभिषेक भी कर सकते हैं शिवलिंग पर, पंच अमृत भी रख सकते हैं, दही, दूध, शहद, शक्कर, गुड़, सारी चीज़ें आप पंच अमृत एक बना लें और रख लें एक कटोरी। साथ ही साथ आप घी भी रख लें, लाल चंदन रख लें शिव भगवान को लगाने के लिए, या गोपी चंदन रख लें, क्योंकि कल के दिन घी का भी आप तिलक लगाएंगे शिव भगवान को, तब भी आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। और आपको साथ ही साथ मैं बताती जाऊंगी, जैसे सामग्री मैंने आपको बताई है वैसे ही मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपने कल के दिन अपनी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करनी है। तो आपने करना क्या है, किसी भी शिव मंदिर चले गए और आप अपना थाल ले जाएं जो आपने सामग्री का तैयार किया है। फूल, पान, दीप, धूप, आप दीपक भी एक ले जाएं और धूप भी ले जाएं, जो भी आप अगरबत्ती, धूप, दीप जो भी लगाना चाहते हैं वो ले जाएं। आप साथ में तिल का तेल ले जाएं, सरसों का तेल भी लेके जाएं। ले जाने के बाद आपने अपने चौखट पे चौखट पे सबसे पहले अपनी मनोकामनाएं पूर्ण करते हुए शिव मंदिर से ही शुरू कर लें, चौखट से। अपनी मनोकामना अगर पूरी करनी है तो आपने ग्यारह दाने चौखट पे चढ़ा देने हैं। चढ़ा के अपनी मनोकामना करते हुए आप शिवलिंग, शिव बाबा के पास पहुंच जाएं। पहुंचने के बाद जो आपने दूध का एक लोटा जल बनाया हुआ है वो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए एक लोटा जल आप शिवलिंग पर चढ़ा दें, अशोक सुंदरी से होते हुए, और पूरा एक लोटा जल अच्छे से चढ़ाएं। चढ़ाने के बाद आपने बेलपत्र का नंबर आ जाता है। दूसरा, आप बेलपत्र लेंगे तो बेलपत्र पे आपने पीला लाल चंदन लगा देना है। अपनी मनोइच्छा करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय करते हुए आपने उसके ऊपर बिंदिया लगा देनी है। पीले सिंदूर, पीली चंदन से या तो लाल चंदन से, और बीच की जो डंडी होती है बेलपत्र पे, वहाँ पे शहद लगा दें। ऐसा कर देने से अगर आपकी नौकरी आपको नहीं मिल पा रही है या आपका व्यवसाय व्यापार आपका रुका है, आपको धन की प्राप्ति नहीं हो पा रही है या आपका कोई कार्य अटक गया है जो कि आप कर नहीं पा रहे हैं, तो आप बीचों बीच में बिल्कुल शहद लगाएं और वो आपने सीधे की तरफ चंदन भी लगाना है और सीधी डंडी की तरफ आपने शहद भी लगाना है। लगाने के बाद आपने शिवलिंग पर उल्टा करके चिपका देना है। जिस साइड लगाया उस साइड आपने चिपका देना है। चिपका के आपने श्री शिवाय नमस्तुभ्यम आपने मंत्र बोलना है। मंत्र बोलते हुए आपकी जो भी इच्छा है आप शिव बाबा को सारी बातें कह दें प्रार्थना करते हुए। ऐसा कर देने से आपकी सारी मनो इच्छा इस उनसठ दिन के बाद आपको पूरा फल की प्राप्ति एक हज़ार गुना मिलेगी। आपके जो भी कार्य रुके हैं वो एकदम पूरे कर देंगे शिव भगवान। तो ऐसा करते हुए आपने बेलपत्र चढ़ा देना है। पांच चढ़ा सकते हैं, सात चढ़ा सकते हैं। अगर आपका बहुत ही ज़्यादा भाग्य बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा और आप बहुत कर्म कर रहे हैं, बहुत ही परिश्रम कर रहे हैं और एकदम आपका कोई धन लक्ष्मी का वास नहीं होता, व्यापार चलता नहीं, कोई परीक्षा आपकी क्लियर नहीं हो रही, कोई भी इंटरव्यू आपका क्लियर नहीं हो रहा, कोई भी आपका कर्जा दूर नहीं हो रहा, ऐसा अगर कोई भी दिक्कत है, समस्या है, तब आपने करना क्या है, अशोक सुंदरी के पास आपने जो कमल गट्टे लेके गए हैं, सात कमल गट्टे अशोक माता से आप अपनी सारी मनोकामना कहते हुए आपने वहाँ पर कमल गट्टे साथ चढ़ा देने हैं। या तो आप वहाँ पर बेलपत्र भी चढ़ा दें और हथेली को टच करते हुए कि आपके जो भाग्य की रेखा रुकी हुई है वो आपकी चलने शुरू हो जाएगी। इतना ही कर देने से माता अशोक सुंदरी का आपके ऊपर कृपा बनेगी और धन लक्ष्मी का वास भी होने लगेगा। साथ ही साथ आपके घर में जो भी दिक्कत समस्या आपके ऊपर चल रही है, जो आपका काम अटका हुआ है, वो कार्य सारे सफल होने शुरू हो जाएंगे। और उसके बाद आपने करना क्या है, जैसे एक लोटा जल चढ़ा दिया, आपके अगर कोई भी कार्य अटका है, आपके बिल्कुल भी कोई कितना भी कर्म परिश्रम कर रहे हैं और आपका कार्य बिल्कुल भी चल नहीं पा रहा, तो जो आप एक धतूरा लेके गए हैं उस धतूरे को अपनी मनोकामना, अपनी इच्छा कहते हुए शिवलिंग पर आप चढ़ा दें। जैसे कि आपके शरीर पे, आपके जीवन जिंदगी में आपके कांटे भरे दर्द हैं, संकट है, वैसे ही कांटे भरा आप अगर इस धतूरे को शिवलिंग पर चढ़ा देते हैं तो भगवान आपके सारे दुख संकट उसी टाइम हर देंगे और आपके सारा दुख ले लेंगे उस कांटे भरे फल के साथ, और आपके जीवन और ज़िंदगी में एकदम खुशियाँ आ जाएंगी, बदलाव आ जाएगा। तो ऐसा करें। और जैसे कि आपको बताया कि अगर भगवान को कोई भी फूल चढ़ाना है, तो आपने करना क्या है, जैसे मैंने बोला कि सफ़ेद फूल ले जाइए, सफ़ेद फूल 108 ले जाइए या आपके पास जितना भी मिल जाए, एक दो चार जो भी मिल जाए, आपने भगवान को चढ़ा देना है शिवलिंग पर सफ़ेद रंग के फूल और एक लोटा जल के साथ में। ऐसा कर देने से आपकी मनोइच्छा पूरी होगी। और सफ़ेद रंग बहुत ज़्यादा शिवलिंग को पसंद, शिव बाबा को पसंद है, तो शिवलिंग पर ज़रूर सफ़ेद फूल ही चढ़ाने चाहिए। तो एक लोटे जल के साथ में सफ़ेद फूल चढ़ा के अपनी मनोइच्छा पूरी कर सकते हैं। और अगर आपका कोई ऐसा कार्य अटका हुआ है कि आप उसको चाहते हैं और कोई भी, जैसे कि आपका कर्जा ही है और कर्जा बिल्कुल भी दूर नहीं हो पाता, तो आपने करना क्या है, मैंने आपको बताया कि जैसे कि आप लौंग लेके गए हैं, सात लौंग अपनी हथेली पर रख लें और अपनी मनोइच्छा कहते हुए आपने वो शिवलिंग पर चढ़ा देना है। अगर आपका कोई कार्य ऐसा है, कर्जा दूर नहीं होता, कोई भी चीज़ है, तो 108 भी शिवलिंग पर चढ़ाने की वस्तु का प्रमाण है। तो आपने 108 दाने मूंग की दाल के चढ़ा सकते हैं, 108 आप फूल चढ़ा सकते हैं, 108 बेलपत्र चढ़ा सकते हैं, 108 कमल गट्टे चढ़ा सकते हैं, 108 जौ चढ़ा सकते हैं, गेहूं चढ़ा सकते हैं, चावल चढ़ा सकते हैं। आपके पास जो भी सामर्थ्य है आप वो लेके जाइए और 108 जैसे प्रमाण है शिवलिंग पर चढ़ाने का, आप वैसे ही चढ़ा दें अपनी मनोकामनाएं पूर्ण करने के लिए, तो आपके जो भी मनोइच्छा है वो पूरी हो जाएगी। जैसे कि किसी की ज़्यादा तबीयत ख़राब रहती है, डॉक्टरों में पैसा जाता है और बहुत ज़्यादा बीमार रहता है कोई व्यक्ति घर का, तो उसको करना क्या है कि एक लोटा जल में थोड़े से काले तिल डाल ले, लाल चंदन डाल ले, डाल के शिवलिंग पर चढ़ा दे। ऐसा कर देने से रोग मुक्त हो जाएगा वो, और कर्जे से भी छुटकारा, अकाल मृत्यु से भी उसको छुटकारा मिलेगा। अगर उन किसी के घर में अकाल मृत्यु होती है, पहले कभी कुछ हुआ हो, एक्सीडेंट हुआ या ऐसी कुंडली के हिसाब से कई बारी तकलीफ हो जाती है जिससे कि एक्सीडेंट वगैरह बने रहते हैं, तो ऐसा कर देने से उपाय आपका जो एक्सीडेंट वगैरह होता है या कोई भी दिक्कत परेशानियां बनती हैं या रोग बनता है, आपका पैसा इधर उधर चला जाता है डॉक्टरों में, तो वो सारी चीज़ें दूर हो जाएंगी। जो शरीर पे रोग है वो बड़ी सी बड़ी बीमारी भी दूर हो जाएगी। और लाल ये आप शमी पत्र और शहद लेके गए थे, जो भी आपको सरकारी नौकरी की ज़रूरत है, इंटरव्यू कर रहे हैं जो रह जा रहा है, आप अगर शमी पत्र में शहद लगाकर शिवलिंग का श्रृंगार कर देते हैं तो उससे सरकारी जॉब की प्राप्ति होगी। आपके जो भाग्य में कोई कुछ अड़चन आ रही है, वो सारे आपके ग्रह शांत हो जाएंगे और बिल्कुल आपका काम बनना शुरू हो जाएगा। तो आपको ऐसे ही जॉब की प्राप्ति हो सकती है। ये कार्य ज़रूर करें, ये उपाय ज़रूर करें शहद और शमी पत्र का। तो ये छोटे छोटे से खास उपाय अपनी ज़िंदगी और जीवन में करें और आपको ऐसा सुनहरा मौका बार बार नहीं मिलेगा। इतना उन्नीस सालों के बाद ऐसा संजोग बना है जो कि अधिक मास और सावन मास का महीना हमें मिला है। ऐसे उपाय करने से हमारी ज़िंदगी की सारी समस्याओं का हल हमें मिल सकता है इन छोटे खास उपायों के साथ में। और कुछ भी नहीं करना, हम हमेशा पूजा पाठ करते ही हैं और थोड़ा सा अगर हम ऐसा उपाय करते हैं, इससे हमारे शिव की कृपा हमारे ऊपर बनी रहेगी, माता दुर्गा का कृपा हमारे ऊपर बनी रहेगी, साथ ही साथ माँ लक्ष्मी हमारे से पसंद होगी और हमारे घर में वास करेगी। तो ये छोटे खास उपाय कैसे लगे? अगर अच्छे लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और जिन्हों जिन मतलब जिन लोगों ने कर रखा है, जिन जो दोस्तों ने, उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जिन्होंने जो नए आ रहे हैं, जिन्होंने किया नहीं है, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन बटन के साथ, कि ऐसे ही खास उपाय के साथ मैं आती रहूँगी और आपको जानकारी देती रहूँगी। और हर एक खास उपाय करने से हमारी ज़िंदगी और जीवन में बदलाव आएगा। तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय, जय जय माँ लक्ष्मी। और ये खास उपाय करके मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना कमेंट सेक्शन में। अगर कोई दिक्कत हो, परेशानी हो, या अगर आपको कुछ कुंडली के बारे में जानना हो या किसी उपाय के बारे में, तो इस स्क्रीन पे नंबर दिए हुए पे आप संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। आगे फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।